अपने अक्सर देखा होगा कि जब भी लिड़किया मेकप करती हैं तो आखों के मेकप में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है आइलाइनर को फिर चाहे हम इसे अपनी पलकों के उपर लगाएं या फिर काजल वाले हिस्से पर हम काजल की बज़ा आईलाइनर लगाएं लेकिन क्या आप जानते हैं आईलाइनर लगाने के भी काफी तरीके होते हैं कई लड़कियां आईलाइनर लगाने में उतनी एक्सपर्ट नहीं हो जितना की वो चाहती हैं और दूसरों के आइलाइनर देखकर उनके मन में हमेशा एक वाहिश रहती है कि हम ऐसा आइलाइनर कब लगा पाएंगी अगर आपको भी आइलाइनर लगाने का शौक है और आप उतनी ज्यादा अच्छी आइलाइनर आर्टिस्ट नहीं है जितना कि बनना चाहता है तो आप गीले आईलाइनर की बज़ाए सुखे आईलाइनर का इस्तेमाल कर सकती है ये पैंसिल के फोम में आता है और मार्केट में एजी ली अवेलबल है और इसका इस्तेमाल करना काफी ज्यादा आसान होता है आप अपने डिजायर रिंद के कर सकती है और अगर आपसे कोई गरती हो जाती है तो आप इसे इएरड़ से आसानी से करेक्ट कर सकती है आप इससे लिए मार्केट में कई ऐसे लिए जोrit के पेमें नहीं कि卵र पर्ञेंट अगर आप थोड़ी सी प्राक्टिस करके उन्हें लगाना चाहें तो भी क्यारी कर सकती हैं अपनी आखों के डिजाइन के अकॉर्डिंग और अपनी डिजायर लेंद के अकॉर्डिंग ही आप आईलाइनर लगाएं और अगर आप आईलाइनर लगाने में उतनी केवेबल नहीं है तो आप किसी ब्यूटिशिक के सहायता भी ले सकती हैं और अपनी आखों के बारे में सही तरीके से पता लगा सकती हैं कि आपकी आखों पर किस तरीके का लाइनर सबसे ज्यादा सूट करेगा सो दोस्तों लाइन लगाने से पहले इन कुछ बातों का ध्यान जरूर रखे मेरी ब्यूटी से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए